हेलो फ्रेंड, मैं हूं gulshan और अभी आपने gulshan academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें फॉर मोर अपडेट्स के लिए। हेलो फ्रेंड, मैं हूं gulshan और ये मेरी वेब डिज़ाइन ट्यूटोरियल का एट्थ वीडियो, जिसके अंदर आज हम बात करेंगे background image in C S S. तो उसके अंदर ये टॉपिक्स हैं हमारे, जो टॉपिक आज हम लोग कवर करेंगे, background कलर, backgroundimage और उसकी साइज़ व साइज़ कैसे चेंज करना है, पोजीशन कैसे चेंज करना है, वो सारी चीज़ें। सो सबलाइन मैंने ओपन किया और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, आज का सिंटैक्स लिखता हूँ html का और आज की मैं टॉपिक डाल देता हूँ टाइटल के अंदर background. और मैं क्या करता हूँ, बॉडी के अंदर चलता हूँ और यहाँ पर मैं एक डिव ले लेता हूँ और डिव के अंदर मैं क्या करता हूँ, एक एच वन ले लेता हूँ जिसके अंदर मैं आज का टॉपिक लिख देता हूँ background image and colour. ठीक है, तो ये मेरा एक क्या हो गया, एक हेडिंग हो गई, यानी जो डिप के पीछे मैं एक image लगाऊंगा। पहले background लगा के दिखाता हूँ इस डिप के अंदर, then फिर मैं image लगा के दिखाता हूँ। तो ये मेरी स्टाइल वाली सीट है, मैं इसको हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, आज का ये डिप की मैं स्टाइलिंग करता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक क्लास क्रिएट कर लेता हूँ बीजी कलर के नाम से। ठीक है, आप यहाँ पे और कोई भी क्लास का नाम कुछ भी आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो चलते हैं हम लोग स्टाइल वाली सीट के ऊपर और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, डॉट बीजी कलर से मैं क्लास को कॉल कराया और इसकी मैं स्टाइलिंग करता हूँ। तो सबसे पहले मैं विड्थ लेता हूँ इसकी हंड्रेड परसेंट, हाइट लेता हूँ पाँच सौ और एक background कलर लेता हूँ मैं रेड। ठीक है, तो यहाँ पे कितना लिया मैंने, विड्थ हंड्रेड परसेंट ले ली मैंने, हाइट मैं इसकी पाँच सौ पिक्सल लेता हूँ, पाँच सौ पिक्सल। और मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं इसका background कलर देता हूँ, जो प्रॉपर्टी है हमारी रेड। ठीक है, इसको चेक करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको सेव करता हूँ पहले। ठीक है, वापस चलता हूँ मैं अपनी html page को, इसको भी सेव करता हूँ और क्या करता हूँ, मैं राइट क्लिक करता हूँ, ओपन इन ब्राउज़र करता हूँ। ठीक है, इसका background कलर नहीं चेंज हुआ, that's means हमारी css की फ़ाइल लिंक नहीं है। तो मैं हेड के अंदर जाता हूँ और सबसे पहले अपनी css की फ़ाइल को यहाँ पे लिंक कराता हूँ, क्योंकि अभी हम एक्सटर्नल css use कर रहे हैं। तो style dot C S S मेरी css file का नाम है। वापस चलते हैं, ओपन इन ब्राउज़र करते हैं और ये यहाँ पे क्या हो गया, ये हमारे पास रेड कलर का एक background आ गया है। ठीक है, तो हमारी फर्स्ट टॉपिक हो गया, इसमें पॉइंट हो गया उसका background कि, कि background कलर हम कैसे डिप के अंदर लगाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग और क्या करता हूँ, उससे पहले मैं इसको कमेंट कर देता हूँ और हम क्या करेंगे, image लगाएंगे background के अंदर, ताकि हम कोई भी डिव लें उसके ऊपर लिख भी सकें और पीछे हमारी एक image शो भी होती रहे। ठीक है, तो उसके लिए मैं backgroundimage का यूज़ करता हूँ।
और यहाँ पे मैं यू आर एल लेता हूँ। यू आर एल के अंदर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर अपनी image का नाम पास कर देता हूँ। ठीक है, मेरे पास पहले से ही इसमें एक image है, मैं उसका नाम यहाँ पे पास कर देता हूँ। अगर आपके पास और कहीं पर है तो आप उसका पाथ यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, और सेव करते हैं इसको, ओपन इन ब्राउज़र करते हैं। तो देखो यहाँ पे हमारी image आ गई है और ये क्या है, हमारे पास रिपीट हो रही है image बार बार। ठीक है, तो ये और इसके ऊपर हमारा जो कंटेंट लिखा था एच वन में वो भी शो हो रहा है। ठीक है, तो ये बात होगी। चलते हैं सब लाइन के अंदर और हम क्या करते हैं, इसको इसमें जो हमने backgroundimage हमारी रिपीट हो रही है उसको हम लोग क्या करते हैं, अनरिपीट करते हैं। तो उसके लिए हमारी एक प्रॉपर्टी है बैकग्राउंड रिपीट। ठीक है, उसका यूज़ करेंगे और उसमें हम लोग वैल्यू डालेंगे नो रिपीट। उससे क्या होगा कि हमारी जो image है वो सिंगल ही आएगी, वो हमारी रिपीट नहीं होगी। चेक करते हैं, ब्राउज़र पे जाते हैं, रिफ़्रेश करते हैं। अब हमारी पूरी डिप के अंदर एक ही सिंगल image आ रही है। इसका क्या करता हूँ, इस image की अगर मेरे को हाइट विड्थ बढ़ानी है तो उसके लिए मैं हम लोग एक पैरामीटर का यूज़ करते हैं, background साइज़। और इसके अंदर हम दो प्रॉपर्टीज़ देते हैं, एक विड्थ के लिए देते हैं और एक हाइट के लिए देते हैं। जो फर्स्ट वाली प्रॉपर्टी होती है वो हमारी विड्थ के लिए होती है और जो सेकंड वाली प्रॉपर्टी होती है वो हमारी किसके लिए होती है, हाइट के लिए होती है। चेक करते हैं, ओपन इन ब्राउज़र जाके करते हैं। ठीक है, रिफ़्रेश करते हैं और इसको चेक करो, देखो हमारी पूरी विड्थ आ रही है, पूरी डिप के अंदर हमारी image आ रही है background के अंदर। ठीक है, तो वापस चलते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसकी जो विड्थ है और हाइट है थोड़ी कम कर देता हूँ ताकि मेरी मेरे पास जो पोजीशन वाला है प्रॉपर्टी है उसको हम लोग यहाँ पे यूज़ करके देखेंगे। ठीक है, तो इसकी मैंने हंड्रेड बाई हंड्रेड कर दिया। चेक करते हैं कि कैसी शो हो रही है, एक कोने में आ रही है छोटी सी। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इसको पोजीशन देता हूँ कि मेरे को यहाँ पे राइट के अंदर चाहिए ये, तो उसके लिए मैं पोजीशन प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा, background पोजीशन का। ठीक है, तो background पोजीशन पहले मैं यहाँ पे राइट लिख देता हूँ, तो ये क्या होगी हमारे पास सेंट्रलाइज हो गया, राइट साइड आ जाएगी और सेंटर के अंदर आएगी राइट साइड में। देखा, ठीक है ना, ये ऊपर आई बॉटम में आई है ना टॉप में आई है। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे दो प्रॉपर्टीज़ यूज़ करनी होती है, राइट टॉप। तो इसमें क्या होगा कि जो मेरी image है राइट के अंदर टॉप के ऊपर आएगी। वैसे ही अगर मेरे को बॉटम में चाहिए तो राइट बॉटम, अगर सेंटर के अंदर चाहिए तो सेंटर। ठीक है, मैं यहाँ पे पहले राइट बॉटम भी करके दिखा देता हूँ आपको, राइट बॉटम।
ठीक है, तो वो हमारे कहाँ पे आ रही है, राइट बॉटम के अंदर आ रही है। अगर वहाँ पे मैं टॉप कर दूँगा तो कहाँ पर आएगी मेरे पास, टॉप के अंदर। तो यहाँ पे अभी मैं सेंटर करके दिखाता हूँ आपको, तो हमारी image कहाँ पे आ जाएगी, सेंटर होके आ जाएगी। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो गया, सेंटर आ गई। तो ये हमारी background प्रॉपर्टी होगी जो हम css के अंदर यूज़ करते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.